डैनासौर एक ऐसा शब जिसे शायद ही किसीने नहीं सुना हो आज से लगभग करोड़ु साल पहले डैनासौर हुआ करते थे जिनके उपर काफी सारी फिल्में भी बन चुकी है जिवाश मविज्यानी रिचर्ड ओवन ने 842 में डैनासौर शब्द का नाम दिया था अब तक दुनिया भर में 1100 से ज़्यादा परजातियों के डैनासौर के अवशेश मिल चुके हैं और आज भी आपको पूरी दुनिया में कही न कहीं इनके बारे में जानने ये सुनने को मिल ही जाता है डैनासौर दो प्रकार के थे एक शाकाहारी दूसरा मांसाहारी शाकाहारी डैनासौर पेडों की पत्तियां इत्यादी खाकर जिंदा रहते थे और मांसहारी डैनसौर एक दूसरे को ही मार कर खा जाते थे पृत्वी पर जब डैनसौर रहते थे तो उस काल को हम मेजोनोईक एरा के नाम से जानते हैं डैनसौर का जीवन लगभग 20-200 सालों तक होता था अब तक मिले अवशेशों में सबसे बड़ा अवशेश अमेरिका के योमिंग राज्यस से प्राप्त हुआ है जिसके लंबाई लगभग 27 मीटर के आसपस बताई जाती है दोस्तों हम सब जानते हैं कि डैनसौर का अंत प्रित्वी पर एक बहुत बड़ा उलकापिंड गिरने से हुआ था लेकिन क्या आप जानते हैं डैनसौर से भी पहले कई तरह के एनिमल्स मौजूद थे जो बहुत बड़े और खतरनाक हुआ करते थे तो चलिए जानते हैं उन एनिमल्स के बारे में सीटैकोसोरस अमेरिका और चीन के शोदकरताओं ने एक साथ मिलकर काफी खूज करने के बाद सीटैकोसोरस के बारे में जानकारे निकाली उन्होंने इसे एक इस्तन पाई एनिमल्स बताया उन्हें जब इसके अवशेश मिले और उन्होंने उसके रिसर्च की तो उन्हें पता लगा कि उसके पेट में बच्चे का अवशेश हो सकता है लेकिन बाद में काफी रिसर्च के बाद वो ये जानकर शौक हो गए कि उसके पेट में डैनसौर्स के पाठ है फिर बाद में और गहरी रिसर्च के बाद वो इस रिजल्ट पर पहुँचे कि सिटैकोसोरस डैनसौर्स को भी खा जाता था ये बहुत ही टेंजरस हैनमल था मेगा नियूरो आपसिस ऐसा माना जाता है कि मेगा नियूरो आपसिस भी डैनसौर से पहले का जीव है आप अकसर अपने घरों के आसपस एक जीव को देखते हैं जिसका नब डैगन फ्लाय है जिसे आपने कई बार पार्क और घरों के आसपस उरते हुए देखा होगा मेगा नियूरो आपसिस भी इन्हीं के तरह एक जीव था लेकिन इसकी लंबाई आज के ड्रेगन फ्लाय की लंबाई से कई गुना ज़ादा होती थी और यह ड्रेगन फ्लाय से काफी ज़्यादा खतरनाक भी था ऐसा माना जाता है कि इसकी लंबाई धाई फिट के एप रॉक्स होती थी अर्थो प्लूरो एक ऐसा एनिमल है जिसे हम केच्वे जैसा मान सकते हैं लेकिन अर्थो प्लूरो की लंबाई साड़े 6 फिट से भी अधिक होती थी हाला कि इसे शांत बिहेवियर वाला जीव माना जाता है दुनिया में कुछ जगों पर इनके होने के प्रूफ आज भी मिले हैं और इसकी लंबाई 8 फिट तक होने का अनुमान लगाया जा रहा है वैसे आम तोर पर माना जाता है कि धरती और पानी में रहने वाले काफी सारे एनिमल टैनासौर से पहले भी थे उनहीं में से एक थी बिगेस्ट एंट नॉर्मली आपने जो एंट अपने घरों में देखी है या उनसे बहुत बड़ी या यूँ कहें कई गुना बड़ी होती थी हम जो एंट आज देखते हैं वो कुछ भी खा लेती है लेकिन उस जमाने की एंट केवल फ्रेश फूड ही खाती थी और उनकी खास बात यह थी कि वो तब भी ग्रूप बना कर ही रहती थी ब्रॉंटो स्कॉर्पियो ब्रॉंटो स्कॉर्पियो को दुनिया का सबसे पहला स्कॉर्पियो भी कहा जा सकता है आप सभी जानते हैं कि एक साधारन स्कॉर्पियो की लंबाई 5 इंच के अप्रॉक्स होती है लेकिन ब्रॉंटो स्कॉर्पियो की लंबाई सुनकर आपके तोते उड़ जाएंगे जी हां क्योंकि इसकी लंबाई 3 फिट और 1 मिटर तक होती थी ब्रॉंटो स्कॉर्पियो किसी भी जीव को अपने नुकीले हाथों से पकड़ कर आसानी से मार देता था टेराइगोटस टेराइगोटस एक बहुत ही खदानाक जीव था जो पानी में रहता था देखने में इसका सेर स्कॉर्पियो के जैसा ही दिखता था लेकिन उससे कहीं जादा टेंजरस था इसकी लंबाई 100 फिट या 3 मिटर के अप्रॉक्स होती थी और ये अपने मजबूत हाथों से शिकार को पकड़ कर उसे मार देता था इसके आगे बड़े से बड़े एनिमल भी मुश्किल से ही टिक पाते थे रिसर्च में पता चला है कि टेराइगोटस का आस्थी तो डैनसार से भी पहले का था डिनोसेफलोसॉरस डिनोसेफलोसॉरस का जन्म आज से 25 करोड साल पहले हुआ था इसे डैनसार के पूरवज के रूप में भी माना जाता है साउथ चीन के आसपास इसके होने के प्रूफ पाए गए है टिनोसोफलोसॉरस एक समुद्र में रहने वाला जीव था इस विशालकाई जीव का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि केवल इसकी करदन ही 18 फिट होती थी इसके अवर्शेशों पर काफी रिसर्च करने के बाद यह पता चला है कि यह डैनासॉरस से भी पहले का जीव था लाइबर इंथो डॉन्टिया ये बहुत ही खतरनाक जानवर था आप इसे आज के क्रोकोडाइल के समान मान सकते हैं लाइबर इंथो डॉन्टिया अपने नुकीले और तेज दातों की वज़र से बहुत जादा खतरनाक माना जाता है यह अपनी तेज नजर और फूर्टी से अपने शिकार पर तूट परता था इसका साइज आज के क्रोकोडाइल से काफी बड़ा होता था लेकिन इसकी फूर्टी ही इसे सबसे ज़्यादा टेंजरिस बनाती थी यह बड़े से बने अनिमल्स को मिंटो में ही फिनिश कर सकता था गाइस ऐसे बहुत से अनिमल हैं जिनके बारे में अभी तक रिसर्च चल रही है कुछ वाटर में रहते हैं और कुछ धर्ती पर टेनसार के बारे में अभी भी चैनकारी इनकम्प्लीट है जिसके लिए अलग-अलग देशों में रिसर्च चल रही है शुरुआत में हमें ये पता था कि टेनसार के वल अंडे ही देते थे लेकिन रिसर्च से पता चला कि वो बच्चे भी देते थे तो गाइस आपको इमसे सबसे खतरना कि जिए कौन सा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को आउन कर लो ता कि हमारे आने वाले वीडियो आप मिस ना करो मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार